प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के इस न्यू इंडिया के सपने को साकार बनाने के लिए आज ही न्यू इंडिया चैंपियन्शिप में भाग ले अधिक जानकारी के लिए 3years.mygov.in पर लॉग उन करे पर लाग ओर फो जाले मनत्री कार्श करेंद्र में भाग बल्व पर लाग इज़ चैंपां लॉड़ इंडिया । स्ज़ी उसे जसे एससी नहें भीस्तोर्च प्रेट मोमें वी को आफ जाल घ्याफिक चुर्ट आफ्यूमुर्ट में लिए यौर्फिक नहें यंड ये जाफिक जाफिक वडिंड कर दोड़िया है झाल झाल 5 concept of आरोग ये सेतु आ साइन अप करने पर प्रतियक यूजर को एक यूनीक डिवाइस आईडी दी जाती है डिवाइस आईडी को मोबाइल नंबर से केवल एक ही बार लिंक्ट करना है और इसे सर्वर में सुरक्षित रूप से एंक्रिप्ट और स्टोर किया जाता है भविश्य में आपके mobile even server के बीच होने वाली सारी बातचीत इसी device ID के माध्यम से होती है तथा कोई भी नीजी जानकारी का आदान प्रदान registration के बाद नहीं होता है जब आप unregistered mobile धारकों के निकट आते हैं तो यह आप इस interaction को आपके phone पर एक encrypted signature के रूप में store कर देता है इस interaction की जानकारी server में तब तक नहीं भेजी जाती जब तक आपको संक्रमन का जोखिम ना हो या तो आप किसी ऐसे व्यक्ति के contact में आये हो जिसे बाद में high risk वाला diagnose किया गया हो या फिर आपका self assessment ही आपको risk की category में रखता हो भारत सरकार आपकी इस जानकारी का प्रयोग केवल necessary medical interventions के लिए ही करती है आपके data का उप्योग किसी अन्य उद्देश के लिए नहीं किया जाएगा एप कभी भी किसी की व्यक्तिगत identity को उजागर नहीं करती है COVID-19 रोगियों की पहचान आम जनता के साथ साजहा नहीं की जाती है सभी unique interactions की जानकारी mobile पर केवल 30 दिन के लिए संग्रहित की जाती है जिसके बाद यह data हटा दिया जाता है Non-risk users के server पर stored data को 45 दिनों में हटा दिया जाता है At-risk patients का data 60 दिन में हटा दिया जाता है COVID-19 की जाच positive होने पर आपके location data का उपयोग केवल उन स्थानों की पहचान करने के लिए किया जाएगा जिन्हें आपने पिछले 14 दिनों में विजिट किया था इससे उन locations की पहचान हो सकेगी जिन्हें sanitize करने की जरूरत है तथा जहां लोगों की अधिक गहराई से जाच करने की आविशकता है और emerging areas को identify किया जाएगा जहां infections outbreaks की संभावना है Location data का उपयोग किसी भी अन्य उद्देश के लिए नहीं किया जाएगा